Match the following drugs with their therapeutic actions. Now therapeutic action क्या है कि जो कि इलाज, किस बीमारी का इलाज हो रहा है, किस टाइप की बीमारी का इलाज हो रहा है, उसके अकॉर्डिंग जब आप अपने ड्रग्स को क्लासीफाई करते हैं। तो कुल मिलाकर जो ये टेबल है ये थेरेपेटिक एक्शन के अकॉर्डिंग ही सेग्रीगेट बनाई गई है, सेग्रीगेट की गई है, बनाई गई है। ओके गाइस, नाउ अब इस टेबल को आपको थोड़ा सा अगर याद कर ले, अगर आप गाइस कंफ्यूज भी हो रहे हैं ना, आप देखेंगे ना ऊपर के दो तीन ड्रग्स हैं जो कि आपको कॉमन है, डिफरेंट थोड़े टिपिकल्स हैं, बाकी के पेनिसिलिन ये ऑफ्लोक्सासिन ये आपको कॉमन है, यूज आप याद कर सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल इसमें बस आपको उस टेबल को यूज करके बनाना है। तो अगर आप देखोगे रेनिटिडाइन आपका क्या है इस टेबल में, आपका एक एंटासिड है, समझ आपको। तो रेनिटिडाइन क्या है, एक एंटी एसिड है, तो वन का आंसर हो गया डी। तो ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, तो आपका ये गलत और ये गलत। ऐसे आप सोल्व करने की कोशिश करें और आपको सारे भी नहीं पता। सिमिलरली आपका जो नार्डिल है, नार्डिल क्या है, एक एंटी डिप्रेसेंट ड्रग है, तो एंटी डिप्रेसेंट में भी इसका आ सकता है, ये ट्रैंक्विलाइजर में भी इसका आंसर आ सकता है। तो इसमें क्या दिया हुआ है, एंटी डिप्रेसेंट दिया हुआ है, तो दूसरे का आपका आंसर हो गया ए, तो इसका मतलब option B is correct. Similarly अगर आप देखेंगे थ्री क्लोरोफेनिकॉल है, ये आपका एक एंटीबायोटिक है, राइट, बेसिकली बैक्टीरियोस्टेटिक एंटीबायोटिक है। आपको ये भी सवाल पूछा जा सकता है कि किस टाइप का है। अगेन जो आपका फोर्थ डायमिटेन है, डायमिटेन क्या हो गया, एक एंटीहिस्टामाइन है, ये भी मैं आपको समझा चुका हूँ, राइट गाइस। सो डायबिटिक क्या है, डायमटेन, ये इसका जो ओरिजिनल नाम ये है और ये एक एंटीहिस्टामाइन। तो कुल मिला के ये गाइस टेबल अगर आप थोड़ा सा तीन चार बार पढ़ लेंगे तो आपको बहुत फायदा मिलेगा, क्योंकि इस टाइप की क्वेश्चन ज़्यादातर स्टूडेंट छोड़ के आ जाते हैं, राइट। सो आपको मैंने जो पूरी एनसीईआरटी का जो ये ड्रग्स का जो एक्शन का वो सम, समरी है वो इस टेबल में आपको मैंने डाल दी है, तो आपको ये काफ़ी हेल्प मिल जाएगी, राइट। और फिर भी अगर आपको लग रहा है कि नहीं याद हो रही है तो चार पांच तो आप याद कर लो, हाँ क्वेश्चन जो पूछे जा रहे हैं, ठीक है।